दोस्तों कैसे हो आप सब लोग उम्मित करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे और दोस्तों आप मैंजे बहुत सारे लोग परिशान होंगे कि सर मेरे इनवर्टर में ग्रेड चार्जिंग डिसेबल का उपसन नहीं है या फिर सर मैंने SMU लगाया है तो मैं दिन भर ग्रेड चार्जिंग को ओफ के से रख सकता हूं या फिर जिन लोगों के पास UTL गामा प्लस इनके पास भी समश्या होगी कि सर हमने स्मार्ट मोड तो कर रखाया बट वहाँ पर समश्या क्या हरी है कि जैसे ही जब तक हमारी बैटरी फुल चार्ज नहीं होती इन्वर्टर के वल बैटरी को चार्ज करता है और ग्रिड से लोड चलाता है पर परियापता एनरजी नहीं हारी सोलर से तो सोलर से के वल बैटरी चार्ज करता है बाकी load अमारा grid से चलाता है तो कुसमें काफी energy भी वेस्ट होती है दोस्तो इन सभी समश्याओं का समधान आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ और दोस्तो इस समश्या का समधान के लिए मैंने smart plug का use भी करके देखा आपको wifi internet की भी जरुत रहती है तो इससे बढ़िया है दोस्तो बहुत ही सुन्दर सस्ता और अच्छा जुगार मापलों को बताने वाला हूँ आज के वीडियो में तो दोस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले हम light detector switch की जो की straight light में लगा होता है दोस्तो उनमें क्या होता है कि जैसे ही light detect करता है switch light को cut कर देता है जिससे आपने देखा होगा कि जो street light है वो सुबह की 6 बसती तोड़ा सा उजाला होती ही वो बंद हो जाती है automatic और जैसे ही रात को अंधेरा होता है तो वो automatic own हो जाती है तो light detector switch basically काम क्या करता है कि जब भी light detect करेगा वो light मतलब जब भी दिन होगा तो वो switch को off कर देगा और जैसे ही night होगी जैसे ही light detect नहीं कर पाएगा दोस्तो वहाँ पे वो हमारा switch है वो हमारा switch on हो जाएगा तो दिन भर आपकी grid अगर आप inverter पर इसको लगाते हो तो दोस्तो दिन में जैसे ही light detect करेगा वो तो आपके man's को cut कर देगा और जैसे ही उसके बाद अगर man's cut कर देगा तो आपका दिन भर solar से लोड़ चलेगा फिर साम को जैसे अंधेरा होने लगेगा तो वापिस man's को own कर देगा तो इस प्रकार ये दिन भर बहुत अच्छे से काम करेगा और कोई भी दिक्कत नहीं होगी अब man's चीज है कि हमें किस प्रकार खरीदना है कैसे खरीदना है देखिए अगर आपने 1 kVA का inverter लगा रखा है तो उस inverter पर आप 5-6 A का लगा सकते हो अगर आपने 3 kVA का inverter या 2 kVA का inverter ले रखा है तो वहां से 10-16 A तक का आप ये switch ले सकते हो अब लगाना कहा है ये भी मैं आपको समग रहता हूँ दोस्तों जो आपकी main supply है और जो आपका inverter है उन दोनों के बीच में इस switch का installation करना है जिससे की और इसको ऐसी जगह रखना है इस जब बहार की तरह मतलब तोड़ा जहां पे आपकी छट पे लगा सकते हो तोड़ा लंबा wire करके या फिर ऐसी जगह जहां पे मतलब की जहां छट हो मतलब खुला इस पे जो वहां पे ऐसा नहीं है कि आपने light का उजला जा रहा है तो वह on कर देगा तो आपको कहां पे लगाना है इसको छट पे लगाना है जहां पे अंदेरा रहता है मतलब जहां पे दिन में उजला रहता है आथ को अंदेरा रहता है इसी जगह लगाना है इसको रूम के अंदर नहीं लगाना है, बाहर ही लगाना है, इसको छत के उपर कहीं पर भी आप लगा सकते हो, जहां पर लाइट नहीं हो, मतलब जहां पर कोई LED नहीं लगी हो, तो आईए इस स्वीच को देख लेते हैं, और तोड़ा सा और इसके बारे में निटेल में जान सेंसर, स्वीच फोर लाइट, वाटरप्रूफ, LDR, स्वीच तो लाइट डिटेक्टर रेजिस्टर है, दोस्तों यह जैसे ही मतलब लाइट डिटेक्ट होती है, तो इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है, जैसे यह ओफ कर देता है, और जब रात को लाइट चली जाती है, तो इसका रेजिस्टेंस बहुत कम हो जाता है, इसके कान यह ओन कर देता है, तो गार्डन लाइट, आउट्डोर लाइट साधी के लिए यूज कर सकते हैं इसको, और इस परकार का स्वीच होता है, देखे, आप जिसा कि आप देख पर होंगे, तो यह दोस् 1000W तक के लोड के लिए हम आराम से इसको यूज कर सकते हैं, देखे, 1000W लोड के लिए आराम से इसको यूज कर सकते हैं, स्टेट लाइट, आउट्डोर होम लाइट, टर्न ओन लाइट इन नाइट, और ओफ इन मॉर्निंग, तो दोस्तों यह दिन बर आपकी लाइट को कर सकते हो, और एक KVA के लिए सफिशन्ट है, दोस्तों प्राइज भी काफी कम है, और काफी अच्छे से यह काम करेगा, तो खरी सकते हो, और भी बहुत सारी कंपनी है, यहाँ पर, तो इन में से क्ट्यू एक सेंस का भी आता है, देखो यह रहा, तो किसी भी कंपनी का आप ले सकते हो, किसी भी, देखे, इलक्टोनिक इस क्पिशिज का भी है, यह तोड़ी ठीक है कंपनी, यह दिखे 10 एंपियर का है, और इसका प्राइज है, 200 रुपे प्राइज है, दोस्तों यह भी आप ले सकते हो, बहुत ही सही प्राइज पर, और यहाँ पर, देखे यहाँ पर काफी अच्छे से काम करेगा दो जो इसके connection है वो समझना बहुत ही simple है देखिए मैं आपको बता लेता हूँ यहां पर तीन वायर है देखिए यहां पर लिखावा भी है जो red वायर है वो load के लिए है और जो neutral white वायर है वो neutral के लिए है और जो black वायर है connect कर दिया और inverter का neutral यहां पर connect करना है white पर ठीक है inverter का neutral हमने लगा दिया यहां पर अब दोस्तों अब में क्या करना है जो हमारी main supply आ रही है ठीक है black में है और आपको neutral लगाना है इसी में white में neutral में neutral common है दोनों का तो अब यहां पर आपका inverter आगया देखिए दोस्तों यह inverter है मेरा ठीक है और जो यह हमारा device है इसको हमें लगा देना है छट पर ताकि जब भी यहां पर जब भी सूरज की रोस नहीं आएगी जब भी दिन होगा तो यह switch off हो जाएगा यह हमारी main line को cut कर देगा जिसे कि हमारे inverter को supply नहीं मिलेगी और supply नहीं मिलेगी तो सारा का सारा load solar से चलेगा battery भी solar से ही charge होगी अगर और detail में इसको हम समझना चाहें तो देखिए मैं इसकी working भी आपको तोड़ा सा बता देता हूं दोस्तो यहां पर देखिए हमने यहां पर एक light का installation किया है देखिए मैं आपको समझा देता हूं किस परकार किया है देखिए जो red wire है इसमें हमारा जो light है इसका हमने phase wire लगा दिया देखिए इसका phase wire लगा हुआ इसमें और जो black wire है इसमें देखिए हमने line का phase दे दिया जो black wire इसमे देखिए यहाँ पे हमें red में load लगाना है, load का phase लगाना है, और neutral, जो white wire है, वो neutral है, उसमें दोनों का ही neutral लगाना है, inverter प्लस supply का, और जो black wire है, उसमें, यहाँ पे हमें supply का phase लगाना है, अलगला के दोस्तों, अलगला कलर भी हो सकते हैं, बहुत सारे में, बट वो इसके उप supply चालू कर दी, अब यह, क्योंकि अभी दिन हो रहा है, यहाँ पे इसको मैंने डखा नहीं है, अभी दिन हो रहा है, अच्छे से, क्योंकि मेरा tube light जल रहा है, तो इसको घर के अंदर नहीं लगाना है, क्योंकि अगर tube light जलेगी, तो यह off हो जाएगा रात को भी, inverter को off कर द हो, अब देखिए, यहाँ पे देखिए, जिसे हम इसको ढखते हैं, इसको ढखते ही, जिसे ढखने का मतलब है, इसको अगर हम किसी भी बरतन से ढख देंगे, तो इसका मतलब है कि night हो गई, यहाँ पर अंदर हो जाएगा, इस sensor के चारो तरफ तो यह light ओन हो जानीच, यह र रात होगी, तो दोस्तों, यह man supply को on कर देगा, जिससा कि मैंने आपको दिखाया, देखिए, यहाँ पे, जैसे इसको हमने डखा मतलब की रात होगई, तो इसने supply को on कर दिया, और जैसे ही देखो, दिन हुआ, हमने डिबा अटाया, इसके उपर से, तो यहाँ पे इसको load, man से चलेगा, ठीक है दोस्तों, और इसी परकार देखिए, यहाँ पे, जैसे ही, वापिस मैंने इसको डखा, देखिए, वापिस से, जैसे ही मैंने इसको डखा, वापिस से light चल गई, वापिस चलने लगई, तो इस परकार दोस्तों, यह काम करता है, इस परकार इसके connection है connection बहुत ही simple है इसके उपर ही wire का color mention होगा और वहाँ पे load, neutral और line तीनों के ये color बताएगा wire के उसके according है में connection कर देने हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस video से आपके help जरूर होगी और आपको समझ में आगया होगा कि किस परकार आपको ये पूरा setup करना है दोस्तों अगर फिर भी कुछ doubt रहता आप मेंसे किसी को तो आप मुझे comment कर सकते हो तो उसका मैं जरूर reply देने की कोशिश करूँगा अपनी तरब से और दोस्तों हर चीज मैं नहीं खरी सकता क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं हर चीज खरीद के आपको practical करके दिखा पाऊ कुछ चीजे दोस्तों मैं नहीं खरी सकता तो मैं कोशिश करूँगा कि इसको आगे मैं खरीद के आप लोग को practical भी दिखा पाऊ बट अभी मैंने पूरा concept इसका समझा दिया है बिल्कुल clear कर दिया है किस परकार ये काम करेगा किस परकार connection करने तो आप easily इस चीज को समझ गए होगा और price भी बहुत कम है बहुत ज़्यादा नहीं है तो आप घर पे install करके इसको try कर सकते हो Thank you so much